हेलो फ्रेंड्स, जैसा कि गर्मियों का मौसम चल रहा है और केरी भी मार्केट में खूब आ रही हैं, तो मौसम जाने से पहले किसी ना किसी तरीके से हम इसे स्टोर कर लें। तो यहाँ पर हमने वन के जी केरी लेकर अच्छे से धो ली हैं और पोंछ ली हैं। और सबसे पहले ये डंठल वाला पार्ट इसका हम अलग कर देते हैं। देखिए, एक केरी पीली निकल आई है और ये बाकी दो बिल्कुल सफ़ेद निकली हैं। अब हम क्या करेंगे, आ, हम केरी को किसी पीलर की मदद से अच्छे तरीके से पील कर लेंगे। अगर आप पीलर से इसका छिलका हटाएंगे तो वो पतला निकलेगा, नाइफ़ की मदद से करेंगे तो मोटा निकलेगा। तो हमने यहाँ पर पीलर की मदद से सारी केरी का छिलका निकाल लेना है। हमने अभी तक आपको नहीं बताया कि हम बनाने क्या जा रहे हैं। जी हाँ, हम kerikichatni बनाने जा रहे हैं। कुछ लोग इसे केरी का chunda भी बोलते हैं। हमने पहले आपको केरी की लौंजी बताई थी, जो कि इंस्टेंट थी। वो दो से चार दिन तक आप उसका इस्तेमाल कर सकते थे। उसमें हमने पानी का इस्तेमाल किया था। और जो ये kerikichatni बनाने जा रहे हैं, इसको हम साल भर तक भी स्टोर कर सकते हैं, इसमें पानी की बूंद तक नहीं जाएगी। तो देखिए, एक केरी हमारी पीली निकल आई है। कट करके देख लेते हैं इसको। देखो, बिल्कुल आम बन गई है। इसका इस्तेमाल हम नहीं करेंगे। अगर इसका इस्तेमाल करेंगे तो kerikichatni ज़्यादा दिन तक नहीं टिकेगी। अब हम कोई ग्रेटर लेकर केरी को ग्रेट कर लेते हैं। और इस तरीके से आप ग्रेटर की मदद से सारी केरी को ग्रेट कर लीजिए। हमने यहाँ पर वन के जी केरी ली थी। पील करने के बाद और उसकी गुठली हटाने के बाद जो हमारा ये पल्प बचेगा वो 700 ग्राम रह जाएगा, है ना। तो आप उसी हिसाब से उसमें चीनी डालिएगा। आपकी केरी कितनी खट्टी है या मीठी है, आप बैलेंस करके ही उसमें चीनी डालिएगा। बाकी इसका मेज़रमेंट मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। तो लीजिए, हमारी सारी केरी इस तरीके से ग्रेट हो गई हैं। तो अब हम क्या करेंगे, हम इसको स्टार्टिंग में छोंक देंगे। और गैस पर हमने एक कढ़ाई रख दी है और हम टू टू थ्री स्पून इसमें सरसों ऑयल डालेंगे। इसमें mustard oil डालकर आप इसको स्मोकिंग पॉइंट तक गरम कर लीजिए।
हमारा तेल अच्छे से गर्म हो गया है। सबसे पहले हम मसालों में इसमें hing डालेंगे। हमने हाफ स्पून इसमें hing डाला है और साथ ही मसालों में हमने यहाँ पर ज़ीरा, methidana, raii, kalonji, saunf इनका इस्तेमाल करा है। सारे मसाले हमने हाफ स्पून लिए हैं। और मसाले जब अच्छे से चटकने लगे, देखिए मसाले हमारे चटकने लगे हैं। अब हमने जो केरी ग्रेट करके रखी थी उसको भी इसमें डालकर एक से दो मिनट तक इसको लो फ्लेम पर हम भूनेंगे। और इस तरीके से आप स्पून को चलाते रहिए। और साथ ही में हमने यहाँ पर हाफ स्पून salt और अ पिंच ऑफ हमने टर्मरिक का डाला है हल्का सा कलर देने के लिए। हमने नमक स्टार्टिंग में डाल दिया है ताकि केरी अपना पानी छोड़ दे और उसी पानी में ये पकेगी। एक्स्ट्रा पानी की एक बूंद भी आपको नहीं डालनी है। देखिए टेंडर होने आई तो यहाँ पर हमने 250 ग्राम शक्कर पीस ली थी। उसके साथ ही हमने दो से तीन हरी मिलाई elaichi भी उसके साथ में ही पीस ली थी, तो उसको ऐड कर दिया है। शक्कर भी अपना पानी छोड़ेगी, केरी ने भी अपना पानी छोड़ा है, उसी में ये पकेंगे। हमने यहाँ पर black salt भी डाला है थोड़ा सा और थोड़ा सा saunth पाउडर डाला है, लाल मिर्च, देगी मिर्च का इस्तेमाल भी किया है। और यहाँ पर हमने यहाँ पे bhuna jeera डाला है जिसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा। देखिए कलर कितना अच्छा आया है, टेक्सचर देखिए क्या ग्रिप आई है। हमने पानी का बिल्कुल भी इसमें इस्तेमाल नहीं किया है। तो चलिए इसको एक बाउल में सर्व कर लेते हैं। ठंडा होने पर इसको आप ग्लास जार में भरकर रख दें और आप छः महीने से लेकर साल भर तक भी एंजॉय कर सकते हैं। आ, ये तो कम क्वांटिटी में बनाई है मैंने तो ये जल्दी ख़त्म हो जाएगी। आपने स्टोर करनी हो तो ज़्यादा क्वांटिटी में बनाएं। ऊपर हमने नारियल बुरादा छिड़क दिया है और काजू।